नमस्कार दोस्तों मैं मैं इसकुमार आपका यम के क्लासे जैश्टी हप पर स्वागत करता हूं दोस्तों मैं 19 अक्टूबर 2019 के विश्तित करण्ट की बात कर रहा हूं जिसमें आपका सबसे पहला पॉइंट है पहला आपका जो भी शेस है इसमें अनूप कुमार सिंग बने NSG के महाने देशक पहला तो आप यहां पर देख पा रहे हैं यह अनूप कुमार सिंग जी है जो गुजरात कैडर के 1985 बैस के बरिष्ट आईपेस सदिकारी है इन्हें राश्चिय सुरुक्षा गार्ट कमहाने देशक निक्ति यह गया है और इनकी जो निक्ति है ब्लैक कैड्स कमांडो बलके डीजी के तौर पर निक्ति को प्रधान मंत्री नारेद मोधी के नेत्रित वाली मंत्री मंडल की निक्ति समित एसीसी ने यह मंजूरी दी है यह निक्ति पद में शामिल होने की तारीख से और 30 सितंबर 2020 तक होगी एनस्जी की यहां पर इसका दिंदे रख़ा इस वाली लाइन में एनस्जी की इस थापना अंतगवादियों का आतंगवादियों का मुकाबला करने के लिए संगी अकास्मिक बलकी रूप में हुई थी चले नेक्स्ट देखेंगे आप काफ़ ज़्यादा इंपोर्टेंट भारत करेगा इंटरपोल महासवा की मेजवानी भारत 2022 में 21 में इंटरपोल महासवा की मेजवानी करेगा जैसे अभी पूछ ले कि भारत 2022 में कौन सी मेजवानी करने वाला है इंटरपोल की महासवा की म 91 ठीक है भारत की मेजवानी का प्रस्ताव चिली के सेंटियागो में चल रही इस साल की इंटरपोल महासभा में रखा गया इस से पहले साल 1997 में अब तक एक ही बार भारत में इंटरपोल की आमसभा का आयोजित हुआ है कि तरीकों और बित्ति के लिए आवस्ट्रक्शन साथनों पर प्रत्नितियों द्वारा बिचार विमर्ज और चर्चा होगी नेक्स देखेंगे आप बिस विख्या चित्रकार कालिदास कर्मकार का निधन बंगलादेश के अंदर राष्टे घ्यादी प्रावत्य चित्रकार कालिदास कर्मकार का धागा में निधन हो गया और उनका जम 10 ज़नों 1946 को फरीत पूर जिल्ले में हुआ था इन्होंने 1979 में कलकत्ता के गौर्वन्ट काले साब फाइन्स फाइन आर्स एंड़ क्रप्ट से इसनाता की पढ़ाय पूरी की और ललित कला में इनके योगदान के लिए उन्हें 2016 में सिल्प कला पदक और 2018 में बंगला सरकार द्वारा एकुशी पदक से सम्मानित की किया गया नेश्ट देखेंगे आप अंडमान और निकोवार दीव समू रक्षा अभ्यास 2019 ये भी काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो अंडमान और निकोवार कमांड अंडमान और निकोवार दीव समू रक्षा अभ्यास 2019 की दूतिय संस्क्रण की सुरुवात की गई है भरत तो यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा डेनेक्स 19 ठीक है चलिए नेक्स देखेंगे डाक्टर जितेन सिंग ने किया परमान उर्जा का कांकलेव 2019 का उद्खाटन तो केंद्रिय पुर्वत्र छेत्र विकास वतंत प्रभार प्रधान मंत्री कार्याले कार्मिक चंशि दाक्टर जितेन सिंग ने नई दिल्ली में परमान उर्जा कांकलेव 2019 कि ग्यारवे संस्क्राण का उद्खाटन किया जैसे पूछछता है आपसे कि परमान उर्जा कांकलेव 2019 का उद्खाटन कौन सब्सक्राण होगा फिर फिस इतना ही ज्यादा इंपोर्टन्ट है ठीक है जो देखेंगे आप यहां पर यह वाला यहां पर ध्यान देंगे ठीक है निक्ष चलिए देखेगा केवल महिलाओं ने की अंतरिक्ष में चहल कदमी नासा के अमेर की अंतरिक्ष छेयात्रे क्रिश्टीना कोच और जेसिका मीर ने एक साथ इस पेस वाग पर इतिहास रज़ दिया है ऐसा पहली बार हुआ है जबकि और महलाएं ही अंत्रिक्ष में चहल करदमी कर रही थी उन्होंने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन आई एसस के बाहर साथ घंटे बिताए और एक असफल विजली नियंतरन एकाई की जगा ले ली सुष्री कोश ने पहले चार स्पेस वाक किये लेकिन यहां सुष्री मीर के लिए पहला ऐसा मिसं था जो अंत्रिक्ष में चलने वाली पंद्रह ही महला बन गई है चले नेक्ष देखेंगे आप विशुनात आनन ने अपने अन्हों पर लिखे एक किताब इनकी किताब इंपोर्टेंट है पर एक शो में पूछा जा सकता है कि हाली में आई आपके जो सत्रंज के खिलाडी है उनकी बुक का नाम क्या है और इनकी जो किताब कभी मोचन है वो 11 दिशंबर को होने वाला है देखिएगा भारती सत्रंज खिलाडी विशुनात आनन ने माइंड मास्टर वीनिंग लेसंस फॉर्म ए चैंपियंस लाइफ नामा के पुस्तक लिखी है हैजट इंडिया दौरा प्रकासित दौरा प्रकासित इस पुस्तक का भी मोचन 11 दिशंबर को होगा और यह पुस्त में उन्होंने दुनिया की सर्वसेश खिलाडियों के खिलाफ खेलने के अपने अनभो जीत की राणीती और निराशाओं से उबढ़ने के अनभो भी साजा किया है निक्ष देखेंगे काफी जादा इंपॉर्टन क्यूबा के वैल डांसर एलिशिया आलोंसो का निधन कि सबसे बड़ी वैले रीना में से एक माना जाता है उन्हें सौन तारिस में उन्होंने क्यूबा की राश्टिये बैले का गठन किया था चलिए नेक्स्ट देखेंगे किस्टेन लेगाट बनी यूरोपीय शेंटरल बैंग की नई प्रमोग बस इतना रखना एक नॉम्बर से मारिया ड्रेंगी इटली का अस्थान लेंगी बस इतना रखना किसका अस्थान लेना है ठीक है यह देख लेंगे और लेगाट की पुष्टिक आठ साल के गैर नवीनी करण कार्याले के लिए की गई है उन्होंने 2011 में आई एमफ के प्रमोग के रूप में आठ साल तक सेवा भी किया है ठीक है नेक्स देखेंगे सुथाकर सुकला बने आई एए वीबियाई के पूर्ण काली कालीन शदस दस काइबिनेट की निकती शमीद एचशी पांच वरसी आभी 65 वरस की आउर तक रहेगा नेक्स देखेंगे भारत की पशुधन आबादी में भारत की प्रशुदन आवादी 2012 की तुल्ल में 4.6 प्रशुद बढ़ाकर 5.578 मिलियन हो गया है पशुपालन और डेरी भागने 20 में प्रशुदन जगण 2019 के परिणाम जारी की है और इन परिणामों के अनुसार भारत की प्रशुदन आवादी 2012 से 512 मिलियन से 4.6 प्रशुद बढ़कर 2019 में कितना हो गया है 535 साथ आठ मिलियन हो गया है पहले कितना था पहले आपका 512 था कितना था 512 लेकिन अब कितना हो गया 535 साथ आठ मिलियन हो गया है 2019 में कुल गोजातीय जनसंक्या, गोधन, भैस, मिथून और याक पिसली जंगरना की तुल्ला में एक प्रिस्ट बढ़कर 302.79 मिलियन हो गई राज्यों में उत्तर प्रदेश की पशुधन आबादी 7.78 मिलियन है 2012 में यही कितना था आपका 80.7 मिलियन जो की सबसे अधिक है राजस्थान की 56.8 मिलियन और कितना था 77.7 मिलियन मद परदेश की कितना 44.6 मिलियन कितना था 36.3 मिलियन और पश्ची मगाल की कितना 37.4 मिलियन कितना है 33.3 मिलियन दोस्तों